दोस्तों, करेले की सब्जी तो आपने हजारों बार खाई होगी, लेकिन गारंटी है करेले की ऐसी रेसिपी आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। ना तो ये कड़वी होती है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी होती है। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमने 500 ग्राम करेले लिए हैं। करेले को आपको अच्छी तरीके से वॉश करना है। वॉश करने के बाद इसके ऊपर जो छिलके होते हैं ये कांटे वाले, इसको आपको छील लेना है। लेकिन दोस्तों, इसको आपको फेंकना नहीं है, क्योंकि इसको भी हम यूज़ करेंगे। यूज़ कैसे करेंगे वो आप जानिएगा, और इसमें जो कड़वापन होता है वो कड़वापन निकालने का भी तरीका हम आपको बताएंगे। तो अगर आपके करेले कड़वे बनते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने इसके ऊपर के छिलकों को छील लिया है। अब इसको हमें क्या करना होगा, ध्यान दीजिए। सबसे पहले हमें करना क्या होगा, इसके जो दोनों तरफ के डंठल होता है इसको काट के फेंक देना है। इसके बीच में चीरा लगाने के बाद इसमें जो अंदर बीज होते हैं उन बीज को भी निकाल लेना है। लेकिन याद रखें, बीज को हमें नहीं फेंकना है, इसको भी हम यूज़ करेंगे क्योंकि ये कड़वे होते हैं। तो इसका कड़वापन निकालने का भी टिप हम आपको देंगे। इसके बाद इसके अंदर के हमने सभी बीज निकाल लिए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब इस बीज को निकालने के बाद यहाँ पर जो हमने इसके ऊपर के छिलके छीले हैं उसमें हमें इसको काट देना होगा। तो सभी बीज के हम दो तीन टुकड़े कर कर इसमें डाल देंगे और जो बीज के ऊपर का हिस्सा होता है इसको भी हम इस तरीके से काटने के बाद इसमें मिला देंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक डालने के बाद इसमें जो कड़वापन होता है उसको निकालने में काफ़ी मददगार होगा। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। इसके बाद जो हमारे पास करेले हैं जो हमने छीले हैं, इस पर भी हमें नमक लगाना होगा। तो दोस्तों, नमक लगाने का फ़ायदा ये होता है, इसमें कड़वापन इसका आसानी से निकल जाता है। नमक लगाने के बाद इसमें हम थोड़ी सी हल्दी भी डाल देंगे, जिससे इसका कसेलापन भी खत्म हो जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसे लगभग 10-15 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे दोनों चीज़ों को। अब दोस्तों, जैसे कि 10-15 मिनट कंप्लीट हो जाते हैं, हमें इसका कड़वापन निकालना होगा। तो कड़वापन किस तरीके से निकालना है, जैसे कि आप देख सकते हैं करेले में पानी निकलना शुरू हो चुका है। तो आपको हाथ से इस तरीके से करेले को निचोड़ना होगा कि इसकी एक एक बूंद पानी निकल जाए, क्योंकि ये जो पानी होता है यही कड़वापन होता है, इसी से आपके करेले बेकार बनते हैं। तो इसी तरीके से आपको सभी करेले का पानी निचोड़ लेना है। इसके साथ ही हमने एक भगोने को गैस चूल्हे पर गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हमने लगभग आधा लीटर पानी डाला है और इसके बाद हमने इसको गर्म होने के लिए रख दिया है हाई फ्लेम पे। इसके बाद ही हमने इसके ऊपर रख दिया है एक जालीनुमा तसला। तो आपके पास जो भी बर्तन हो आप वो रख सकते हैं। इसके बाद हमें इसके ऊपर सभी करेले रख देने हैं, क्योंकि हमें इसे स्टीम पर पकाना होगा, यानी कि इसे उबालना नहीं है, हमें सिर्फ स्टीम पर पकाना है ताकि इसका जो कड़वापन होता है वो आराम से निकल जाए। और दोस्तों याद रखें, करेले को भाप लगाते समय आपको इस तरीके से इसको पलटते भी रहना है ताकि इसमें सभी तरफ अच्छी तरीके से उबल जाए, क्योंकि इसकी भाप लगना सभी तरफ जरूरी है और इसका पानी निकल जाएगा। अब 10-15 मिनट हो चुके हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से भाप में उबल चुके हैं और ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो जाते हैं। अब इसका जो कड़वापन है वो भी निकल जाएगा। कड़वापन निकलने के बाद अब हमें करना क्या होगा, हमारे पास जो बीज हमने बीज और ऊपर का हिस्सा लिया है उसका कड़वापन निकालने के लिए अब हमें इसके पानी को भी निचोड़ देना है, क्योंकि दोस्तों ये जो पानी होता है यही कड़वापन होता है।
और अब हम जैसे कि इसके पानी को निचोड़ देंगे, इसे हमें किसी एक बर्तन में रखना है। इसके बाद हमने एक फ्राई पैन को गैस चूल्हे पर गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हमने थोड़ा सा ऑयल भी डाला है। अब जैसे कि ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो जाता है, इसमें हमें कुछ मसाले डालने होंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ जीरा। पिसा हुआ जीरा डालने के बाद अब हमें करना क्या होगा, इसको थोड़ी देर गर्म होने देना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कटी हुई प्याज। तो प्याज को हमने बारीक बारीक चॉपर में काट लिया है और इसके बाद हम इसको डाल देंगे। इसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे, यानी कि भूनेंगे। और जब तक कि ये ब्राउन हो जाए हम इसको अच्छी तरीके से भूनते रहेंगे। अब जैसे कि हम प्याज को अच्छी तरीके से भून लेते हैं, इसके बाद हम इसमें डालेंगे छिलके। तो हमने करेले के छिलके और जो हमने बीज इसमें मिलाए थे वो हम सब इसमें डाल के अच्छी तरीके से इसको भून लेंगे। तो जैसे कि ये भुन जाते हैं, इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसके साथ ही हम डालेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर। इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें एक चम्मच सौंफ पाउडर। सौंफ को आपको पीस लेना है। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भुना हुआ जीरा। भुना हुआ जीरा डालने के बाद अब इसमें डालेंगे हम डेढ़ चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर डालने के बाद इसमें हम डालेंगे नमक। नमक हम थोड़ा कम डालेंगे क्योंकि इन सभी चीज़ों में पहले से ही बहुत नमक हमने डाल रखा है, तो आप स्वाद के अनुसार इसमें डाल लीजिए। इसके बाद हम क्या करेंगे, इस मसाले को हमें सूखा ही भूनना है, इसमें हमें कोई भी पानी उनी नहीं डालना है, याद रखें। तो चलिए अब हम इसको अच्छी तरीके से भून लेते हैं जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से भुन जाता है। और भुनने के बाद अब हमें करना क्या होगा, इसमें हमें एक नींबू का रस डालना होगा, जिससे कि इसमें और ज़्यादा टेस्ट आएगा। नींबू के रस को भी हमें अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर देना है और इसके बाद हमें इस सभी मसाले को करेले में भरना है। तो हमारे पास जितने भी करेले हैं उन करेले में हम इसको अच्छी तरीके से भर देंगे मसाले को। तो इसी तरीके से हम सभी करेले में मसाले को भर देंगे। और इसके बाद दोस्तों हमें करना क्या होगा, इसके बाद हम इसे धागे से लपेट देंगे ताकि इसके अंदर का मसाला बाहर ना आए। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक फ्राई पैन में हम गैस चूल्हे पर तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। जब ये गर्म हो जाता है इसके बाद हमें सभी करेले को इसमें इस तरीके से डाल देना होगा। तो हमें इसे अच्छी तरीके से फ्राई करना होगा ताकि इसके अंदर का जो मसाला है वो भी अच्छी तरीके से इसमें भुन जाए। तो सभी तरफ से हमें करेले को अच्छी तरीके से भुनना होगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ समय लग सकता है इसको भूनने में। और यहाँ पर हमारे करेले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। और इसके बाद दोस्तों ये हमारी बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार है। तो अगर कोई भी व्यक्ति इसे एक बार खाएगा तो बार बार आपसे मांगेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी बनती है। तो ये करेले की एकदम नई रेसिपी है, तो आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। आप अपने घर वालों को इसको ज़रूर खिलाएं। और इसके बाद दोस्तों आप इसके धागों को ज़रूर उतार दीजिए खाने से पहले, क्योंकि कुछ लोगों को पता नहीं होता है और वह साथ में धागे भी खा जाते हैं। तो इसी तरीके से आप करेले की नई रेसिपी बना सकते हैं। ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं होती है, खाने में भी काफ़ी टेस्टी होती है। तो आपको हमारी आज की ये रेसिपी कैसी लगी आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारी और रेसिपी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। Thank you for watching.